मैं हूँ आपके साथ Shailendra Pandey. pitru paksha में अक्सर हम पशुओं की पूजा करते हैं, गाय को खोजते हैं, कुत्ते को खोजते हैं, कौवे को खोजते हैं और उनकी देखभाल करते हैं, उनकी सेवा करते हैं और ये समझते हैं कि उनके माध्यम से हमारे पितृ प्रसन्न होंगे। लेकिन सामान्य दिनों में हम पशु पक्षियों पर अत्याचार भी करते हैं। कभी कुत्ते को मार दिया, कभी गाय को मार दिया, कभी चिड़िया का निशाना लगा लिया। तो ये जो पशु पक्षियों पर अत्याचार आप करते हैं, इससे आपकी किस्मत का कनेक्शन बिगड़ जाता है, आपका किस्मत कनेक्शन खराब हो जाता है। तो अगर आप पशु पक्षियों पर अत्याचार करते हैं तो इसका प्रभाव क्या है, इस विषय पर आज बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि पशु पक्षियों से हमारे जीवन का और हमारे भाग्य का क्या संबंध है। देखिए, सृष्टि की हर चीज संपूर्ण रूप से ईश्वर से संबंध रखती है, ऐसा हमारी परंपरा कहती है। ईशावास्यमिदं सर्वम। इसलिए हर चीज का हमारे जीवन से गहरा संबंध है। घास का एक टुकड़ा या सूरज का गोला, ये सब हमारे जीवन से जुड़े हुए हैं। हमारे आसपास की चीजें, वस्तुएँ, लोग हमारे जीवन पर गहरा असर डालते हैं। अगर ये गड़बड़ हो जाएँ या इनके साथ सही व्यवहार ना हो तो भाग्य का चक्र बिगड़ जाता है, खराब हो जाता है। इसीलिए समाज और जीवन की हर चीज के साथ संबंध बेहतर रखना चाहिए, चाहे वो प्रकृति हो, चाहे वो पशु पक्षी हो। अब ये जानते हैं कि पशु पक्षियों के साथ अगर आप अच्छा व्यवहार नहीं करते तो क्या समस्याएँ पैदा होती हैं। अगर आप बिना वजह के पशु पक्षियों को परेशान करते हैं तो जीवन में बिना कारण के समस्याएँ आती रहती हैं। व्यक्ति बिना कारण के बीमार रहता है और उसका ज्यादातर पैसा दवाइयों में और बीमारियों में खर्च होता है। व्यक्ति कभी-कभी कर्जों का शिकार भी हो जाता है। और ऐसा भी देखा गया है कि जो लोग पशु पक्षियों को परेशान करते हैं उन्हें देर सवेर मानसिक समस्या होती है या मानसिक बीमारी होती है। अब ये जानते हैं कि पशु हमारे जीवन को किस तरह से बेहतर कर सकते हैं। देखिए, अगर आप पशुओं की सहायता करते हैं, उनको खाना खिलाते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, तो शनि से जुड़ी हुई समस्याएँ, शनि की जो पीड़ा है वो कम हो जाती है और जीवन का संघर्ष घट जाता है। जो लोग पशुओं की सेवा करते हैं, आकस्मिक दुर्घटनाओं से भी उनकी रक्षा होती है।
पशुओं को चारा देने से, अगर आप पशुओं को पालक खिलाएं, घास खिलाएं, चारा दें, दूध पिलाएं, रोटी खिलाएं, तो ऐसी दशा में जीवन में अन्न और जल का अभाव नहीं होता। और अगर आप बीमार पशुओं की देखभाल करते हैं तो एक तो आपको कभी कोई बड़ी बीमारी नहीं होती है, और अगर कोई बड़ी बीमारी हो भी गई तो उससे आपको छुटकारा मिल जाता है। अब ये जानते हैं कि पक्षियों की सेवा करने से या पक्षियों की सहायता करने से हमारा जीवन कैसे बेहतर हो सकता है। अगर आप चिड़ियों को, पक्षियों को दाना देते हैं, रोज दें या शनिवार को दें, तो इससे राहु की जो पीड़ा है, राहु की जो समस्या है कुंडली में, वो कम हो जाती है। और पक्षियों को दाना डालने से जीवन के उतार चढ़ाव भी कम होते हैं। अगर आप पक्षियों को पिंजरे से छुड़ाते हैं, पिंजरे से छुड़ा करके निकालते हैं, तो इससे आपको कर्ज और मुकदमे से राहत मिलती है। और घर का जो कलह कलेश का मामला है, इससे भी आपको छुटकारा मिलता है अगर आप ऐसा करते हैं तो। तो अगर कर्जा ज़्यादा है तो कम से कम तीन या पांच शनिवार को पिंजरे में बंद पक्षियों को उड़ाइए, उससे कर्ज की समस्या से आपको छुटकारा मिल पाएगा।